नमस्कार, मैं हूं Dr. Sarika Gupta, senior consultant and unit head gynaecologic oncology, Rajiv Gandhi Cancer Institute and Research Centre, Rohini, Delhi. आज हम HPV के ऊपर बात करेंगे, HPV के टेस्ट के ऊपर बात करेंगे। HPV का टेस्ट बहुत कॉमनली आजकल किया जाता है cervicalcancer की स्क्रीनिंग के लिए, और इस टेस्ट में ये पता चलता है कि क्या महिला HPV से संक्रमित है या नहीं, या HPV का कौन सा इन्फेक्शन महिला को हुआ है। HPV के कई प्रकार हैं, जिसमें कि कुछ 12 से लेकर 14 ऐसे प्रकार हैं जो कि हाई रिस्क माने जाते हैं, जिसमें कि HPV 16 और 18 सबसे ज़्यादा ख़राब माने जाते हैं और 70% cervicalcancer, अ, HPV 16 और 18 से होता है और 90% cervicalcancer किसी न किसी ये 14 जो, अ, HPV के टाइप्स हैं, हाई रिस्क टाइप्स, उनसे होता है। HPV से कुछ और cancer भी होते हैं, जैसे ओरोफेरेंजियल मतलब गले का cancer, मुंह का cancer, और, अ, एनो, अ, रेक्टल कैंसर्स मतलब नीचे एनस का cancer और पेरिनियम में जो कैंसर्स हैं वो भी HPV से होते हैं। वल्वा और वजाइना का cancer भी जो है HPV से ही होता है। तो HPV का टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर किसी महिला को HPV पॉजिटिव आता है, उसका क्या मतलब है? HPV पॉजिटिव का मतलब सिर्फ ये होता है कि एट high risk HPV से उसका एक एवरेज रिस्क वुमन से, मतलब एक नॉर्मल पॉपुलेशन से, अ, cervicalcancer का या उस HPV से संबंधित कैंसर्स का रिस्क ज़्यादा है, बस यही ये बताता है। और अगर HPV के साथ जो हमने पैप स्मीयर किया है और या, अ, LBC किया है, मतलब सर्विक्स के जो सेल्स को हम जांच के लिए भेजते हैं उसके अंदर कुछ खराबी आती है और बायोप्सी में कुछ खराबी आती है, प्री इन्वेसिव डिजीज़ आती है, CIN 1, 2 या 3 आती है, तो हम उसका ट्रीटमेंट करते हैं। HPV पॉजिटिव का ये भी मतलब है कि अगर कि आगे उस महिला का फॉलोअप चलेगा, अ, जिससे कि पता लग सके कि उसमें कुछ चेंजेस आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं और किस तरह का उसका ट्रीटमेंट होना चाहिए। जो CIN 1 है उसका अगर डायग्नोसिस होता है तो वो cancer होने का उसका रिस्क बहुत कम है, 1% से 1.5% होता है। अगर CIN 2 या 3 है HPV के साथ तो उसका रिस्क जो है 18 से लेके 20% रिस्क होता है कि उसे cervicalcancer हो सकता है। इसीलिए HPV का टेस्ट कराना बहुत ज़रूरी है। अगर आपका डॉक्टर आपको ये एडवाइस करता है कि आप टेस्ट कराएं तो आप ज़रूर कराएं। धन्यवाद।